दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चले बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप हमें कॉमेंट वक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अप से दो लोगों की मौत हो चुकि है इधर पटना समित कर जीलों में सन्यवार साम को बारिस भी है वाज देकि बेमासम होई इस बारिस से ठंड और बढ़ेगी बिहार में कडाके के ठंड के साथ घंड कोरा चाया हुए है पटना से राज के अधिकतर जीलों में कोरा की वज़ा स कनकने भी बेड़ गई है माई देखे बीते दिन टर्ण के करण सिवान और लेकिस तरह में दो लोगों की मौद भी हो चुकी है माई देखे घाना कोरा होने के कारण इस से रेल मिमान और बस सिवाई भी चर्मरा गई है साथ देखे पीछले एक हपते के आकड़ो के नुसार द परवंगा के एक्युआ 384 समस्तिपूर के एक्युआ 376 भागलपूर के एक्युआ 377 बेतिया के एक्युआ 377 दर्ज किया गिया अधार से पैन को लिंक नहीं किया तो इस तारिक की बाद हो जाएगा निस करिया आईकर विभाग ने जारी की एड़वाईजरी ज्यादे के आईकर विभाग द्वारा सनिवार को जारी की गए एड़वाईजरी में कहा गया कि जिन लोगों ने भी अब तक अपने पैन को अधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया है 31 मर्च 2023 से उनका पैन निसकरिया हो जाएगा ऐसे में आपको इंकम टेक्स से जुड़े कई कारियों क करने में समझ से का समन करना पड़ सकता है वाईदी की पैन जारी करने वले विभाग की और से ब्यान जारी कर कहा गया कि आईकर अधिनियाम 1961 के ताथ अभी तक लोगों को अपने पैन से अधार से लिंक कराना ज़रूरी है जो छूड की स्रेनी में नहीं आते हैं वहीं 33 2023 से पाले अपने पैन को अधार से जोड़ना निवार है केंद्रे वीत मंत्राला के और से जारी की गए एक अधिस उचना के मताबिक आसाम जम्मू और कस्मीर और मेगला में रहने वाल उन विक्ति को छूट दी गए जिनके आयकर दिनियाम 1961 में नौन रेजिडेंट माना गया ह पड़ी खरमदी के बिहार में भी अब देख सकेंगे गेंडे वालमी की टाइगर रिजोर में पेस से हो रहे गेंडो की बसाने की तयारी जाद के बिहार वालमी की बागा बिहारन में गेंडो को फिर से बसाने की तयारी की जारी वीटियार को राष्टी गेंडा सरचन रहन यहां एक मात्र गेना रहता है कि बिहार में को लेकर सेम ने स्वास्त विभाग को दिया अलट रहने कर निर्देश कहा घबराने के जरूरत नहीं जहाद के मुख्य मंतरे नितेश कुमार ने राज के लोगों से कहा कि कोरोना को लेकर घबराए नहीं लोग सचेत और सजग रहे सनिवार को एकने मार गेसे संकल्प में कोरोना से समधेद उची सरी समीचा बैड़क के बाद उन्होंने कहा कि कोरोना को लेकर घबराने के कोई जरूत नहीं है वाई देखे उन्होंने स्वास्ति बिवाग को कोरोना को लेकर पुरी तरह अलट रहने को कहा है साथी बाहर से आने वाले लोगों की रेंडम जाच और कोरोना जाच के संग्या बढ़ाने के साथ साथ टिका करन में भी तेजी लाने के नेदिस दिये हैं देखे बैठक में मुख्य मंतरे ने कहा कि नए वेरियन को देखते वे कोरोना के पिर से बढ़ने के आसंका है स्वास्ति विभाग द्वारा जो जानकारी दी गई है जिसमें बताया गया कि राज में आज की तिदि में कोरोना का एक्टिव के सुन्य है इसलिए हमें कोरोना से घबराने की जवर्त नहीं है। सप्लाइ में कमीन आए साथ वेंटिलेटर और ऑक्सिजन सप्लाइ की मसीन दुरस्त रखी जाए वाज़े के इस से पहले केंद्र स्वास्त मंत्री डाक्टर मंसुक माडवा ने कहा कि चीन जापान साउथ कोरिया होंग कोंग और थाइलेंड से आने वाले यात्रियों के लिए साप जादिके वार्स 2023 सिख्चा के छेतर में खास प्लावदे वाला साल होगा इस साल ना के वलबड़ी सेंखा में सिख्चकों के न्योक्ति होगी बलकि नए पद के स्रिजन का रास्ता भी खुलेगा वाज़े कि आने वाले साल में दो लाग से अधिक सिख्चकों के न्यो सिख्चकों के न्योक्ति होगी अठारा से स्कुलों के इंटर स्कुल में अपग्रेट करने के बाद उमीद की जारे कि इस साल भी सभी पांचायतों में इंटर की पढ़ाई शुरू हो जाएगी साथ दिके इस साल सभी प्रारामिक विदालोय को अपना विदालोय भावन मिलने के उमीद अभी 15,941 प्रारामिक विदालोय में 15,653 में दालोय को भावन तयार हो चुका है बाड़ी खरम देखे बिहार में इवाव के लिए खुसकबरी स्वास्त विभाग में अगले 6 मां में निकलेगी 70,000 बहाली जादे के बाड़ी खबर है बिहार में नौकरी के चाहत रखने वाले इवाकुतियों को बड़ी खुसकबरी मिलने वाली है इस बिभाग में आगा में 6 महिने के अंदर 70,000 कर्मी बहाल होंगे जिसमें से 35,000 एनेम की होगी बहाली वाई देखे इस बात के जानकारी खुद बिभाग के अपर मुईक सचिव प्रहतत अमरित ने दिया है स्वास्त बिभाग के अपर मुईक सचिव ने इस मसले पर जानकारी देते हुए कहा कि बिहार में जल्दी स्वास्त बिभाग में बहतरी और सुविधा में बड़ोतरी के लिए नए स्वास्त कर्मी की बहाली सुरू की जाएगी इसके अलावा मिसन साथ को लेकर अपर मुईक सचिव ने कहा कि मुईक मंदरे डिजिटल स्वास्त योजना का काम पाले चरण में पटना गोपाल गज सिवान और नालंदा जिला में हुआ है हाई दूसरे और तिसरे चरण हमने बाई की कि बचे वे एक जिलो में काम किया जाएगा इसके साथ उन्होंने बताई कि बिहर देश में पहला ऐसा राज्य है जहां कि स्वास्त सं sighs how को लेकर अलग अलग जिलो को लेकर एक एक एप तयार किया गया है इसके तदब तक बावन एप को एक जगा करला दिया गया है बाड़ी खर्मदी के साथवे चरण के सिक्चक नियोजन में बड़ा बदलाओ की तयारे अब नहीं होगे कोई लेकित बरिच्चे और इंटर्वियू जिया देखे बियार में साथवे चरण के सिक्चक बाहाली को लेकर अब नहीं नहीं आमाली बनाने के तयारे शुरू कर दी गई है सिक्चक बिबांग ने अब यह निने लिया है कि बीबी ने वर्गों के डाई लाग से अधिक सिक्चकों के रिक्त पदों पर इस बार पंचाती राज संस्तान बहाली नहीं करेगी बलकि इसको लेकर जिला इस्तर पर केंद्र केत्र इकाई गठित की जाएगी मिले जानकारी के नुस्तार या केंद्र केत्रे काई सिक्चक पाद के लिए अनुस्तान से अभी अर्तियों कि नाक केवाले जिला हिस्तर पर काउंसलिंग करेगी बलकि उनने नियुकती पद भी बाड़े इसके साथ या पंचात सिस्तर से लेकर प्रकंड और नगरे इसके लिए बिहार लोग से वायोग कर्मचारी चैन आयोग और बिहार तकनिकी से वायोग में से किसी एक एजनसी का चैन किया जाना है साथवे चरण में सिख्चक कैटिगरी वही रखी जाएगी इसके बिहार में लोगों को बेहतर परिवान से वा देने के लिए राज के बिवी ने जिल से अपर डाउन दोनों के लिए पैतालिस तदिक रूटों पर नई बस चलाए जाएगी इन बसुक परिवान बिवाक की ओर से आवेदन मांगा भी गया है इस सिवा को नीजी सयोग से सुरू करने का निणख लिया गया है इसके साथ है अंतर चेतरे मार्गो का भी चैन कर लिया गया जहां से बसुक का परिचलन होना है इन नए बसों की परेचलान से लोगों को एक से दूसरी जिला आना जाना और अब भी सुविदाजनक हो जाएगा बाड़ी खर में दिखे कोरोना जाच के मामले में बिहार टोप पर केंद्रे स्वास्त मंत्री मंसुक मानिवा ने राज की समिक्छा की जादे केंद्रे स्वास्त मंत्रे मंसुक मानिवा ने शुकरवार को देश के सभी राजों के स्वास्त मंत्रे के साथ कुरोना को लेकर वीडियो कॉनफरेंसिंग की मुख्य मंतरे नेदेस कुमार के नेदेस पर बिहार देस के अने राजों की तुलना में सरवादिक कोरोना सेंपलों की जाच लगातार कर रहा है आपको बता दे कि देश में एक दिन में डेड़ लग सेंपलों की जाच हो रही है जिसमें बिहार में सरवादिक 50,000 सदिक सेंपल सामिल है वह देखे केंद्रे स्वास्त मंद्रे के साथ बेड़क के बाद बिहार ने 27 दिसमर को राज के सभी अस्पतालों और सिवाव का मौक डिल करने के लिए कहा गया है जाच सुरू करने का निर्देश जाद के चीन अमेरिका समय देश भर में कोरोना बेकाबू हो चुका है भारत में भी इसका सरखत्रा मरणाने लगा है इससे पहले के देश में हालत बिगड़े बिहार में भी अलर्ड जारी कर दिया गिया है राज के सभी होस्पिडल एरपोर्ड समयत आने भीड भार वाले जगह पर अलर्ड जारी हुआ है वाईदे के कल अपर मुई के सची प्रतेतामरित ने समीच्छा बैठक की जिसमें कोरोना से बचाव करने पर चर्चा हुई वाईदे के बैठक में निर्देस दिया गया कि अब सतर करना जरूरी है इसलिए भीड भार वाले जगह पर जाच सुरू की जाए चाहे एरपोर्ड हो या रेलवे स्टिसन हो इन जगह पर अलगलग राज और अलगलग देश के लोग एक दूसरे के संपर्क में आते हैं इसलिए एरपोर्ड और रेलवे स्टिसन पर जाच सुरू की जाए साथी मौल बाजार और अन भेड बाड़े वाली जगह पर भी सत्रकता जरूरी है बाड़ी खर्मदी के बिहार में अगर बिना कारण बताए दाखिल खारिज के आवेदन रद किये तो माइन नहीं होगा आनन फानन में कोई आवेदन आस्विकिर्थ नहीं किया जा सकेगा अगर आवेदन आस्विकिर्थ किया गया तो वो हम माइन नहीं होगा राजस व एवंबोमि सुधार विवाग ने इस समन में अभी ज़न्चलो को नेदेश जारी कर दिया है दारसल इस समय दाखिल खारिज को लेकर राज सरकार बहुत गंभिर है बड़ी संका में ऐसे मामले लगतार लम्मित हो रहे हैं उसके निस्पादन के रप्तार बहुत देमी है यही नहीं इसके स्विकिर्ट करने और अस्विकिर्ट करने का कोई भी कारण नहीं बताया जाता ह जिसको देखते विए फैसला लिया गया है प्रिकर में देखे बिहार में पांच जन्वरी से सुरूह की भारत जोडो यात्रा वेक्सिल लेने वाले कोंग्रेस ही होंगे सामिल जिया देखे बिहार में भारत जोडो यात्रा के लिए प्रदेश कोंग्रेस के नेता तयारी मे यह इसे देखते वी पाड़े वैक्सिन डोज लेने वालों को यातृ में सामिल होने कर नेदेश जारी करेगी। भारत जोड़ो यात रकर रूड तयार कर लिया जाएगा। आवी तक बाका के मांदार से लेकर भागलपूर तक रूट चार्ट तयार हुआ है इसमें दो रात्री विस्राम बाका जिले में अलग लग इस्तानों पर किया जाएगा इसके बाद की यात्रा में एक रात्री विस्राम भागलपूर सहर के पहले ने धारित किया गया है पर बदे के मुख्यमांत्री कन्या उतानी योजना का लाब लेने के लिए इस तारीक को करे पंजियान खोला जाएगा एक लियान पोर्टल जिया देखे सिच्चा विबाग ने मुख्यमांत्री कन्या उतानी योजना के तहट वित्य वर्स 2022 में जिलो की तरब से मेगा सॉब्ड पोर्टल पर पांच दसमलोग दो लाग चात्राओं की जगा केवल एक दसमलोग चुरासी लाग चलाबोग चात्राओं की पाचान की है पर एक बार फिर कोलने का देने लिया गया है या पोर्टल एक जनवरे 2023 से खुला जाएगा इसके अधिकारिक आदेश सुकुरवार को जारी कर दिया गया है आपकी जानकारे के लिए बदाए कि मुख्यमंत्री कन्या उतानी योजना को बिहार सरकार द्वारा राज के कन्य